नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, बरगद के दूध के फायदे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। क्या आप जानते हैं कि बरगद यानी कि वट वृक्ष का पेड़ सैकड़ों रोगों की अचूक दवा भी है। बरगद का पेड़ हिंदू संस्कृति में वट वृक्ष यानी कि बरगद का पेड़ बहुत महत्व रखता है। इस पेड़ को त्रिमूर्ति यानी कि ब्रह्मा, विष्णु, महेश का प्रतीक माना जाता है। शास्त्रों में वट वृक्ष के बारे में विस्तार से बताया गया है। वट वृक्ष मोक्षप्रद है और इसे जीवन और मृत्यु का प्रतीक माना जाता है। जो व्यक्ति दो वट वृक्षों का विधिवत रोपण करता है वह मृत्यु के बाद शिवलोक को प्राप्त होता है। इस पेड़ को कभी नहीं काटना चाहिए। मान्यता है कि निसंतान दंपति बरगद के पेड़ की पूजा करें तो उन्हें संतान प्राप्ति हो सकती है। और आज के साइंटिफिक लाइफ में भी अगर आप जाते हैं तो देखेंगे कि वट वृक्ष है जो त्रिमूर्ति क्यों कहा जाता है, उसमें त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश हैं हमारे वेदों में। वैसे ही ये त्रिमूर्ति यानी कि तीन पेड़ होते हैं जो दिन रात ऑक्सीजन देते हैं, वटवृक्ष, पीपल और पाकड़। जी हाँ, ये तीन पौधे होते हैं जो दिन रात ऑक्सीजन देते हैं, इसीलिए इन्हें जीवनदायी कहा जाता है, ईश्वर का रूप माना जाता है। अब आइए जानते हैं इसके लाभों के बारे में। आग से जल जाना। जी हाँ, दही के साथ बड़ को पीसकर बने लेप को जले हुए अंग पर लगाने से जलन दूर होती है। जले हुए स्थान पर बरगद की कपूल या कोमल पत्तों को गाय के दही में पीसकर लगाने से जलन कम हो जाती है। बालों के रोग। बरगद के पत्तों की 20 ग्राम राख को 100 मिलीलीटर अलसी के तेल में मिलाकर मालिश करते रहने से सिर के बाल उगाते हैं। बरगद के साफ कोमल पत्तों के रस में बराबर मात्रा में सरसों के तेल को मिलाकर आग पर पकाकर गर्म कर लें। इस तेल को बालों में लगाने से बालों के सभी रोग दूर हो जाते हैं। 25-25 ग्राम बरगद की जड़ और जटामांसी का चूर्ण, 400 मिलीलीटर तिल का तेल तथा 2 लीटर गिलोय का रस को एक साथ मिलाकर धूप में रख दें। इसमें से पानी सूख जाने पर तेल को छान लें। इस तेल की मालिश से गंजापन दूर होकर बाल आ जाते हैं और बाल झड़ना बंद हो जाता है। बरगद की जटा और काले तिल को बराबर मात्रा में लेकर खूब बारीक पीसकर सिर पर लगाएं। इसके आधा घंटे बाद कंघी से बालों को साफ कर ऊपर से भांगरा और नारियल की गिरी दोनों को पीसकर लगाते रहने से बाल कुछ ही दिनों में घने और लंबे हो जाते हैं। नाक से अगर आपके खून बह रहा हो तो 3 ग्राम बरगद की जटा के बारीक पाउडर को दूध की लस्सी के साथ पिलाने से नाक से खून बहना बंद हो जाता है। नाक में बरगद के दूध की 2 बूंदें डालने से नक्सीर यानी कि नाक से खून बहना ठीक हो जाता है।
नींद का अधिक आना, अगर आपको अधिक नींद आ रही है तो बरगद के कड़े हरे शुष्क पत्तों के 10 ग्राम दुरदुरे चूर्ण को एक लीटर पानी में पकाना है। चौथाई बच जाने पर इसमें एक ग्राम नमक मिलाकर सुबह शाम पीने से हर समय आलस्य और नींद का आना कम हो जाता है। अगर आपको जुकाम लग गया हो तो बरगद के लाल रंग के कोमल पत्तों को छाया में सुखाकर पीस कर रख लें। फिर आधा किलो पानी में इस पाउडर को एक या आधा चम्मच डालकर पकाएं। पकने के बाद थोड़ा सा बचने पर इसमें तीन चम्मच शक्कर मिलाकर सुबह शाम चाय की तरह पीने से जुकाम और नजला इत्यादि रोग दूर हो जाते हैं और सिर की कमजोरी ठीक हो जाती है। हृदय रोग है अगर आपको तो 10 ग्राम बरगद के कोमल हरे रंग के पत्तों को 150 मिलीलीटर पानी में खूब पीसकर छानकर उसमें थोड़ी मिश्री मिलाकर सुबह शाम 15 दिन तक सेवन करने से दिल की धड़कन सामान्य हो जाती है। बरगद के दूध की चार से पाँच बूंदें बताशे में डालकर लगभग 40 दिन तक सेवन करने से दिल के रोग में लाभ मिलता है, यानी कि आपका ब्लड सर्कुलेशन पूरी बॉडी में सही हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।